नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम Media Mandthan में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. Media Mandthan के आज के अंक में हम बात करेंगे कि आखिर हमारे देश में Media जन स्वास्थ्य को बड़ा मुद्दा क्यों नहीं मानता। पिछले दिनों संयुक्त राष्ट्र संघ में महासभा ने सतत विकास लक्ष्य दुनिया को बेहतर बनाने का प्रयास विषय पर लंबी चर्चा की। महासभा ने इसके कई महत्वपूर्ण लक्ष्य तय किए हैं। इनमें एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है जन स्वास्थ्य में विश्वव्यापी सुधार। मतलब दुनिया के लोगों, खासकर जहां लोग तमाम तरह की बीमारियों और अन्य शारीरिक अक्षमताओं से ग्रस्त हैं, को कैसे स्वस्थ और सक्षम बनाया जाए। इस महत्वाकांक्षी प्रकल्प के सिलसिले में वैश्विक जन स्वास्थ्य से जुड़ी तमाम तरह की सूचनाएं और आंकड़े इकट्ठा किए जा रहे हैं। वाशिंगटन विश्वविद्यालय स्थित global burden of disease studies ने इसके लिए हाल ही में जो एसडीजी हेल्थ इंडेक्स तैयार किया है, उसमें भारत 188 देशों की सूची में 143वें नंबर पर बताया गया है। ब्रिक्स देशों में भारत सबसे आखिरी पायदान पर है। अपने पड़ोसी श्रीलंका से वो 60 पायदान नीचे है और मलेशिया से 100 पायदान नीचे। युद्ध से तबाह लीबिया और इराक से भी हम नीचे हैं। कंबोडिया और म्यांमार जैसे बेहद गरीब मुल्कों से भी हम नीचे हैं। हमारे कट्टर राष्ट्रवादियों के लिए गर्व का एक मुद्दा यहाँ मिल सकता है कि हम अपने पड़ोसी पाकिस्तान से छः पायदान ऊपर हैं। हम अपने देश में जन स्वास्थ्य की हालत से स्वयं भी परिचित हैं। इसके लिए न्यूयॉर्क या वाशिंगटन की किसी रिपोर्ट के हम मोहताज नहीं, पर संयुक्त राष्ट्र महासभा तक में प्रतिध्वनित होने वाले ये आंकड़े हमारी ग्रोथ स्टोरी पर सवाल उठाते हैं। आखिर हम किस तरह की ग्रोथ कर रहे हैं? अब देखिए ना, चिकनगुनिया, डेंगू और वायरल बुखारों से इस वक्त देश का सबसे अमीर क्षेत्र यानी राष्ट्रीय राजधानी भी आह आह कर रही है। दवा की दुकानों पर सुबह से देर रात तक भीड़ कुछ यूं लगी रहती है इन दिनों, मानो वहां मुफ्त का राशन बंट रहा हो या कि किसी एडवांस डिपॉजिट के बगैर किसी खरबपति कंपनी के मोबाइल कनेक्शन का सिम मिल रहा हो। ये कोई रहस्य उद्घाटन नहीं कि भारी बरसाती मौसम वाला हमारा पड़ोसी श्रीलंका भी मच्छर जनित बीमारियों से मुक्त हो चुका है, पर महाशक्ति बनने की लाइन में कदम ताल करता हमारा देश मच्छरों के आगे अब तक लाचार बना हुआ है। आप दर्शकों की तरफ से यही सवाल, यही सवाल Media Mandthan में आज हम अपने खास मेहमानों से करेंगे। आज की चर्चा में शामिल हो रहे हैं जाने माने जन स्वास्थ्य विशेषज्ञ Abhijit Das, scroll dot in की पत्रकार Anumeha Yadav, news laundry की सलाहकार संपादक Biraj Swain और मुंबई से हम देश के जाने माने पब्लिक हेल्थ विशेषज्ञ Ravi Duggal को भी इस चर्चा में जोड़ने की कोशिश करेंगे।
शुरुआत हम बिराज आपसे कर रहे हैं क्योंकि आपने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जब डिबेट इस विषय पर हो रही थी, इसके पहले जब ये संकल्प लिया गया था तब भी आप वहाँ मौजूद थी, रिपोर्ट कर रही थी। हम ये समझना चाहते हैं कि आज जो हालात हैं हमारे देश में, खासकर Public Health को लेकर, और हम दुनिया के अधिकांश देशों के मामले में, पड़ोसी अपने श्रीलंका से भी मच्छर जनित बीमारियों से निजात हम नहीं पा पा रहे हैं, लेकिन Media में ये जो हमारा हाल है वह विषय क्यों नहीं बनता? खासकर जिस तरह का इस ये ज्वलंत मुद्दा है वह हमारे Media में कहीं उस रूप में नहीं दिखाई देता है, आखिर क्यों? खासकर टेलीविजन में तो बिल्कुल नहीं।
आ, पहले तो मैं आपको दाद देना चाहूँगी कि जब आ, हमारा अति राष्ट्रवाद से Media ग्रसित है कि आपने ये मुद्दा को उठाया, क्योंकि अगर मेन स्ट्रीम Media को देखा जाए पिछले पाँच दस दिनों से लग रहा था जैसे 193 सोवरेन स्टेट्स वहाँ पे पाकिस्तान इंडिया का नौटंकी और Uri attack को ही डिस्कस करने के लिए बैठे थे।
जी।
पहला रेफ्यूजी समिट हुआ पूरे विश्व में, पहली बार माइक्रो ये जो ड्रग रेजिस्टेंट हमारे जो रोग ड्रग रेजिस्टेंट बनते जा रहे हैं, वायरस के लिए एंटीबायोटिक्स नहीं बन रहा है, उस पर ऊपर डिस्कशन हुआ। और जैसे आपने बिल्कुल सही बोला कि एसडीजी का क्या रोड मैप हुआ आगे वाले पंद्रह सालों में, उसका डिस्कशन हुआ, उसका बिल्कुल Media में कुछ नहीं है। लेकिन दो मैं अच्छे एग्जाम्पल्स देना चाहूँगी आपके दर्शकों के लिए, चूँकि आप, आप Media Mandthan करते हैं। विवेकानंद निमाना और अंकिता राव ने बेहतरीन पत्रकारिता की है। मलेरिया का कितना अंडर काउंटिंग होता है, काउंटिंग में क्या-क्या प्रॉब्लम है और बर्डन को हमेशा क्यों कम दर्शाया जाता है। और दूसरा है प्रया-, प्रयाग अकबर ने किया था ट्यूबरकुलोसिस में, यही चीज़ कि ट्यूबरकुलोसिस क्या भयावह रूप ले रहा है और उसका भी क्या अंडर काउंटिंग हो रहा है। मुझे लगता है फणीश्वर नाथ रेणु ने जब लिखा था मैं काला आजार को लेकर मैला आंचल में कि जहाँ पे हमारे पॉलिटिकल पावर का अंत होता है वहाँ पे मलेरिया या काला आजार के डेथ शुरू हो जाते हैं।
रेणु कालाजार को लेकर, मैला आंचल।
और Media जब से हमारे लोग जिनका आवाज़ बुलंद नहीं है और जो खुद बहुत हाशिए पे हैं उनसे अपने अप, अप, अपना सरोकार को दूर किया है, तब से ऐसे स्थिति जो भारत जैसे डेमोक्रेसी के लिए सबसे बड़े मुद्दे हैं उनसे भी अपना नाता काटा है। तो मेरा लगता है, मेरा मानना यही है। लेकिन बेहतरीन रिपोर्टाज भी हुए हैं और आप आज के तारीख में in this day and age ये वाला एपिसोड कर रहे हैं तो उसको भी हमें रिकग्नाइज करना पड़ेगा।
रवि दयाल साहब, आप अगर हमारी आवाज़ सुन रहे हैं तो हम आपसे रूबरू होना चाहते हैं। हम ये समझना चाहते हैं कि हमारे जो Public Health एक्सपर्ट्स हैं बहुत सारे देश के, वो ये मानते हैं कि जो बजट हमारे यहाँ हेल्थ का है, एक तो हमारे यहाँ हेल्थ स्टेट सब्जेक्ट है और जो भी गाइडलाइंस जाती हैं सेंटर की, सेंटर जो बड़ी स्कीम शुरू करता है उसमें कुल मिलाकर जो बजट की समस्या है, हम आ, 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 शायद डेवलपिंग कंट्रीज में भी बहुत कम बजट रखने वाले लोग हैं।
तो क्या ये एक समस्या है कि हम Public Health में मलेशिया, श्रीलंका सबसे पीछे हैं, या जो फंड है, डॉक्टरों की जो कमी हमारे देश में है, माना जा रहा है कि हम 1700 पर एक एक डॉक्टर है, तो ये या बेड की कमी अस्पतालों में है, सिर्फ यही एक समस्या है, पैसे की कमी, अस्पताल की कमी, बेड की कमी, या कुछ और भी बड़ी समस्याएं हैं देश में विजन को लेकर, दृष्टिकोण को लेकर, जिसकी वजह से हम Public Health के मामले में इतने फिसड्डी हैं?
बिल्कुल। ये जो आपने अभी कहा कि बजट को लेके या रिसोर्सेज को लेके जो है वो डेफिनेटली एक मुद्दा है, क्योंकि विश्व भर में अगर हम देखते हैं जिन जिन देशों में स्वास्थ्य की सेवाएं लोगों को सही ढंग से उपलब्ध हैं, उन देशों में साफ नजर आता है कि जो उनकी सरकारें हैं वो कम से कम तीन से पाँच प्रतिशत अपने जीडीपी का खर्चा करते हैं।
जी।
लेकिन भारत सरकार जो है, अपने भारत सरकार और सब स्टेट गवर्नमेंट मिलाकर हम केवल एक प्रतिशत ही जीडीपी का काफी सालों से खर्चा करते हैं।
बिल्कुल।
तो ये जो पूरा अंडर इन्वेस्टमेंट है हेल्थ में हमारा, ये हिस्टोरिकल है। एक समय था मिड एटीज की मैं बात कर रहा हूँ, जब थोड़ा पंप अप हुआ था ये इन्वेस्टमेंट जो है मिनिमम नीड्स प्रोग्राम के तहत, जो सिक्स और सेवेंथ प्लान पीरियड की मैं बात कर रहा हूँ, तब हम 1.6% ऑफ जीडीपी तक पहुंचे थे। उस समय ऐसे लग रहा था कि हमारा जो वो Public Health क्षेत्र है वो मजबूत हो रहा है, लेकिन फिर जो पूरा स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम हुआ जिसमें हेल्थ इन्वेस्टमेंट कम होते गया, उसके कारण आज जो परिस्थिति हमें दिख रही है कि हम जो है खाली फायर फाइटिंग कर पाते हैं Public Health सिस्टम में। मैं आपको एक बहुत ही सुंदर उदाहरण देना चाहूंगा। मुंबई जैसे शहर में जहाँ पे पैसे की कोई कमी नहीं है, वहां पर जो बॉम्बे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का हेल्थ केयर सिस्टम है, जो उनके हॉस्पिटल्स है, डिस्पेंसरीज वगैरह हैं, एक समय ऐसा था, मैं बात कर रहा हूँ 91 92 से पहले का, कि जब बॉम्बे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का जो बजट है तीस प्रतिशत, पच्चीस से तीस प्रतिशत बजट जो है वो स्वास्थ्य के लिए उपलब्ध किया जाता था।
जी।
लेकिन आज परिस्थिति वहां पर है, हम पहुंचे हैं जहां पे नौ या दस प्रतिशत ही है केवल, जो पूरे बीएमसी का बजट है। तो ये एक मुझे लगता है कि ये एक डिलिबरेट स्ट्रैटेजी रही है कि हम Public Health सिस्टम को कमजोर बनाएं, क्योंकि उसी समय पूरा प्राइवेट सेक्टर का एक्सपेंशन हुआ है।
जी जी मैं मैं
और Insurance आया है।
जी मैं रवि जी, मैं यही बात आपसे पूछना चाहता था अगले सवाल के रूप में, और बहुत संक्षेप में हम चाहेंगे कि आपका जवाब भी हो, आ, कि आमतौर पे ये माना गया है हमारी आ, सरकारों की तरफ से कि भाई आ, ये पब्लिक सेक्टर जो है ये ये काम पूरी तरह नहीं कर पा रहा है, तो पीपीपी मॉडल निजी क्षेत्र का और सरकारी क्षेत्र के बीच का एक गठबंधन हो और इस तरह के जो स्वास्थ्य उपक्रम बड़े पैमाने पर लाए जाएं। इसके अलावा पीपीपी के अलावा निजी क्षेत्र में जिस तरह पंच सितारा अस्पतालों या छोटे मोटे डॉक्टर नर्सिंग होम्स का भी प्रचलन बढ़ा है अपने देश में, तो क्या आपको लगता है कि स्वास्थ्य एक इंडस्ट्री के रूप में जो खड़ी हुई है, क्योंकि हम देखते हैं अखबारों में, Media में भी बड़े बड़े विज्ञापन कि कैसे हेल्थ को एक इंडस्ट्री के रूप में लिया जा रहा है, तो क्या भारत जैसे मुल्क के लिए यह स्ट्रेटजी आपके हिसाब से क्या सही है कि हम प्राइवेटाइज करें बड़े पैमाने पर स्वास्थ्य सेवाओं का, क्योंकि सरकारी क्षेत्र के पास उतना धन नहीं है? क्या ये ये सोच आपके हिसाब से कैसी लगती है?
मैं ये सोच से अलग सोचता हूँ। मैं मुझे नहीं लगता कि ये सही सोच है, क्योंकि हमने जो है सरकारी क्षेत्र को ठीक ढंग से काम करने नहीं दिया है। ये पूरा जो प्राइवेटाइजेशन हुआ है वो एक इंडिपेंडेंटली होते गया है। हमारी जो पॉलिसीज रही हैं, सरकारी पॉलिसीज, उन्होंने इनकरेज किया है प्राइवेट सेक्टर को, क्या कभी डायरेक्टली कभी इनडायरेक्टली सब्सिडीज दे के। तो प्राइवेट सेक्टर जो पूरा है, जो जैसे उदाहरण के लिए जो पूरी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है भारत की, जो विश्व भर में अभी मशहूर है, we are called the pharmacy of the world.
या।
तो ये फार्मास्यूटिकल सेक्टर भी अगर हम देखें सिक्सटी सेवेंटीज में कहाँ था, कुछ नहीं था, पूरा पब्लिक सेक्टर चलाता था। लेकिन सेवेंटीज के बाद जो पूरा फार्मा इंडस्ट्री भारत में खड़ा हुआ है वो पब्लिक सब्सिडी से खड़ा हुआ है। जो पब्लिक सेक्टर कंपनीज थे जैसे कि हिंदुस्तान एंटीबायोटिक्स वगैरह, जो बड़े बड़े पब्लिक सेक्टर कंपनीज थे, ये ये बेसिक दवाइयां ये बनाते थे और जो मेडिसिन मार्केट में आते हैं जिन्हें हम फॉर्मुलेशन कहते हैं, वो प्राइवेट सेक्टर बनाने लगा। और सारा जो है ये सप्लाई पब्लिक सेक्टर से आता था और पब्लिक सेक्टर ये एक तरह से कम भाव में इनको उपलब्ध कराता था बेसिक केमिकल्स, और ये लोग दवाइयां बना के प्रॉफिट बनाते थे।
रवि र, Ravi Duggal, मैं ये एक संक्षेप में आपसे बात समझना चाहता हूँ, थोड़ा वक्त की कमी है, कि हमने आपके कई आर्टिकल्स, बड़े रिसर्च पेपर्स वगैरह हमने इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली समेत कई ऐसे जर्नल्स में देखे हैं, लेकिन मैं ये आपसे समझना चाहता हूँ अपने दर्शकों के लिए कि भारत का जो मुख्य धारा Media है वह इन इश्यूज़ को कितना तरजीह देता है, और आपके हिसाब से आप देश के जाने माने Public Health एक्सपर्ट हैं, क्या भारतीय Media का जो प्राइवेट इंडस्ट्री है, I mean चिकित्सा क्षेत्र में दवा कंपनियों का या नर्सिंग होम्स का, प्राइवेट अस्पतालों का, क्या इनकी तरफ से कोई इन्फ्लुएंस है कि हमारे Media में इश्यूज जो हैं Public Health के बड़े नहीं उठ पा रहे हैं, या स्वयं इग्नोरेंस है इंडियन मेन स्ट्रीम Media का कि ये बड़ा मुद्दा नहीं बन पा रहा है?
तो
क्या क्या वजह क्या आप पाते हैं?
आई थिंक जो Media का झुकाव डेफिनेटली प्राइवेट सेक्टर की तरफ ज़्यादा नज़र आता है। जैसे Insurance को लेके काफ़ी डिस्कशन होता है Media में या एज अ सोल्यूशन कि ये ही सोल्यूशन है। जो Public Health सिस्टम है उसकी जब भी Media में खबर आती है, ज़्यादातर खबर आती है कि एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव से कि सुविधाएं ठीक नहीं है, वहाँ पे चूहे पाए जाते हैं ऑपरेशन थिएटर में, इस प्रकार की हमें पढ़ने को या देखने को मिलता है Media के द्वारा।
जी,
या तो दूसरी तरफ पूरा ये जो आप देखें हेल्थ के इशू के अंदर ही ये पूरा जो ब्यूटी वाला इशू है या वेट लॉस वाला इशू है, इस टाइप के मुद्दे हमें काफी ज्यादा।
इस तरह की खबरें। जी जी, हम आपके पास, Ravi Duggal, हम आपके पास फिर आएंगे। Anumeha, आप रूरल इंडिया को काफ़ी आपने कवर किया है, आपने जन स्वास्थ्य के इश्यूज भी कवर किए हैं। हम आपसे समझना चाहते हैं, क्योंकि देश के कई ऐसे स्टेट्स हैं, बहुत बहुत तो नहीं लेकिन शुरुआत हो गई है कि जो Public Health की जो इंफ्रास्ट्रक्चर थी उसको भी प्राइवेटाइज कर रहे हैं कुछ स्टेट, शुरुआत हुई है और ये ट्रेंड एक है। आपको एक journalist के रूप में क्या लगता है कि क्या हमारा जो मेन स्ट्रीम Media है Public Health के इश्यूज पर उतना अगर नहीं ध्यान दे पा रहा है किन्हीं कारणों से, तो क्या रिपोर्टर्स की कमी है, क्या आ, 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 संपादकीय स्तर पर कोई कमी है, या Media में जो इस्टेब्लिशमेंट पूरा का पूरा है कहीं उसके मनोविज्ञान में, उसके सोच में कहीं कोई समस्या है Public Health को लेकर, क्या है ये मैं मैं, मैं भी समझना चाहता हूँ, मेरे दर्शक भी शायद समझना चाहते होंगे कि बहुत छोटे छोटे मसले बहुत बड़ी खबर बन जाते हैं। I mean, commissioner का कुत्ता गायब, बिना ड्राइवर के कार चल रही है, बहुत देर तक खबरें वो सब चलती रहती हैं, लेकिन Public Health की क्या समस्या है, दुनिया क्या कह रही है, हम क्यों कंबोडिया से भी पीछे हो गए हैं, हम क्यों म्यांमार से भी पीछे हो गए हैं, ये चीज़ें नहीं चलती, ये क्यों?
जी, आ, तो आप आपने जो बात कही उस पर मैं एक आंकड़ा भी शेयर करना चाहूँगी। दो अर्थशास्त्री हैं, अमर्त्य सेन और जॉन ड्रेज, उन्होंने तीन बार ये सर्वे किया है कि जहाँ तक स्वास्थ्य की बात है वो अखबार में किस तरह कवर होता है। तो उन्होंने छः महीने जनवरी 2000 से जून 2000 तक सभी अखबारों, मेन अखबारों का सर्वे किया और पाया कि जो संपादकीय पेज है उसमें एक भी एडिटोरियल आर्टिकल स्वास्थ्य के विषय पे नहीं था। ये साल 2000 की बात है।
जी,
2003 में इन्होंने ये रिपीट किया, उन्होंने सिर्फ एक आर्टिकल पाया जो कि इस मुद्दे पे था कि चाइना में सार्स एपिडेमिक फैल रहा है और इसका एशियन इकोनॉमी पे क्या प्रभाव पड़ेगा। इन्होंने 2012 में जब ये दोबारा ये एक्सपेरिमेंट किया तो उन्होंने पाया कि एक प्रतिशत एडिटोरियल संपादकीय स्वास्थ्य के मामलों में थे। लेकिन ऐसा ही उन्होंने संसद में भी पाया है कि उन्होंने देखा है कि अगर बच्चों की जनसंख्या 40 प्रतिशत है लेकिन हमारे सांसदों ने केवल तीन प्रतिशत सवाल ही बच्चों से रिलेटेड पार्लियामेंट में उठाए हैं। तो एक तो ये Media में भी है और शायद ये हमारे जो पार्लियामेंटेरियन वो है वहाँ तक है।
पॉलिटिकल सिस्टम,
जहाँ तक Media की खुद की लिमिटेशन की बात है कि हम क्यों एज रिपोर्टर्स हम इसको और क्यों नहीं उठा पा रहे हैं, मुझे लगता है एक तो इशू ये है कि शायद ये समझ है कि ये हेल्थ एक तकनीकी सब्जेक्ट है या इसमें मेडिसिन की जानकारी या कुछ, शायद ये कारण है। लेकिन इसको हमें हमें भी शायद ये समझना पड़ेगा कि ये एक न्याय या अधिकार की बात कि जैसे उठाया जा सकता है, ये सिर्फ एक तकनीकी बात नहीं है। एक दूसरी बात यह है कि जिस तरह के आंकड़े आपने बताए उस तरह की बात बहुत बार नहीं उठाई जाती है कि हम सब, हमारे स्वास्थ्य में हम सब सहारन अफ्रीका के बराबर हैं या हमारे स्वास्थ्य के खर्चे में हम एक प्रतिशत हैं जो कि चाइना का आधा है या लैटिन अमेरिका का एक चौथाई है, कि हम लोग कभी-कभी ये बात पूरे एक अंतर्राष्ट्रीय पर्सपेक्टिव जो एक, एक लार्ज पर्सपेक्टिव जो है उसमें हम कहाँ आते हैं ये नहीं बताई जाती। तीसरी बात शायद ये भी है कि दिल्ली में जो रिपोर्टिंग होती है वो बहुत मिनिस्ट्री, एक मिनिस्ट्री में जा रहे हैं आप, स्वास्थ्य मिनिस्ट्री में जा रहे हैं, मिनिस्ट्री का नया क्या कानून आया है, क्या पॉलिसी आया है, बहुत वहाँ तक सीमित रह जाता है।
ओरिएंटेड
उसका असर गांव तक क्या हो रहा है या आपके शहर में भी जो शायद मध्यम वर्गीय लोग भी हैं उनका भी, उन पे भी उसका क्या असर होगा, या Insurance अगर आना है तो उस साइड में क्या मतलब, या फिर मुझे ये भी लगता है कि जो बाकी न्यूज़ चल रही है, सूखा अगर हो रहा है या फिर अगर दलित प्रोटेस्ट बहुत हो रही हैं, उनसे भी इस इशू को जोड़ा जा सकता है कि जाति और स्वास्थ्य का क्या रिश्ता है।
जी, आखिर क्या रिश्ता है? आ, मैं समझता हूँ अनुमेहा, Anumeha की इस टिप्पणी के साथ हम एक छोटा अंतराल अभी लेते हैं और अंतराल के बाद जब लौटेंगे तो हम Abhijit Das से जानना चाहेंगे कि आखिर इस पूरी समस्या का मर्म क्या है। एक अंतराल। आ, Media Mandthan की आज की चर्चा में आपका एक बार फिर स्वागत है। अंतराल पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि आखिर Media में ये जो स्वास्थ्य के बड़े मुद्दे क्यों नहीं आकार पाते हैं, क्यों नहीं उनकी आवाज़ गूंजती है। हम बहुत सारी ऐसी खबरों को लेते हैं जो वाकई खबर नहीं है, हम घंटों उस पर खेलते हैं, लेकिन जो जनता, समाज, देश और कुल मिलाकर हमारी ग्रोथ स्टोरी की सबसे बड़ी कहानियां हैं हेल्थ की, एजुकेशन की, वो कहीं नहीं रहती। Abhijit Das, हम यही आपसे समझना चाहते हैं कि दुनिया के बहुत सारे डेवलपिंग देश हमसे बेहतर कर रहे हैं। ये बात सही है कि हमारी ग्रोथ बहुत सारे और देशों के मुकाबले बहुत स्पीड में है, लेकिन आकलन ये किया जा रहा है कि अगर हमने अपने हेल्थ सेक्टर को नहीं संभाला तो हम 2030 तक हम शायद बहुत बड़ी मुसीबत का शिकार होने वाले हैं। ये ये हम नहीं कह रहे हैं, ये दुनिया के बड़े एक्सपर्ट कह रहे हैं। क्या हमारा ध्यान उधर है? और अगर हमारा ध्यान उधर नहीं है तो क्या Media हमारे देश का जो वाकई लोगों को ध्यान आकृष्ट करता है, जो बहस छेड़ता है, कहीं हम चूक रहे हैं? आप कैसे देखते हैं इस इशू को?
मुझे लगता है हम चूक रहे हैं। और पहली बात तो मैं ये कहना चाहूँगा, जो ये आज के दिन हम इकोनॉमिक ग्रोथ देख रहे हैं, पिछले मैं कहूँगा 20 सालों से ये जो देख रहे हैं, ये ख़त्म हो जाएगा अगर हम लोगों ने स्वास्थ्य और शिक्षा पे ध्यान नहीं दिया। क्योंकि एक चीज़ जो स्वास्थ्य के दृष्टि से कहना चाहूँगा, भारत अभी एक नौजवान देश है जिसको हम डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करते हैं, लेकिन ये डेमोग्राफिक डिविडेंड को तभी हम लोग पूरी तरह से इसका फ़ायदा उठा पाएंगे जब ये स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स के रूप में उभरेगा।
जी।
और स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स के लिए इसके लिए स्वास्थ्य की ज़रूरत है, इसमें शिक्षा की ज़रूरत है। तो इसका जो एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक लॉस होने वाला है, जो अंडर इन्वेस्टमेंट हुआ है, जो हम लोग इस पे कोई ध्यान, पॉलिसी इन्वेस्टमेंट कम है, ध्यान नहीं देते, उसका एक खामियाजा हमको शीघ्र ही भुगतना पड़ेगा। क्योंकि हम लोग जो है हमारे हमारी जो आबादी है वो पर्याप्त रूप से स्वस्थ और शिक्षित नहीं है। दूसरी बात जो मैं कहना चाहूँगा, इसके पीछे जो कारण है, हमारे देश में जो इनइक्वालिटी है, असमानता इतनी ज़्यादा है, इस पे हमको ध्यान देना है।
जी।
क्योंकि अक्सर हम सोचते हैं जो दिखता नहीं है, जो शहरों से दूर है, जो बात अभी आ, आप, आपने अभी की थी कि जहाँ पे लोगों का नज़र ख़त्म होता है वहाँ मलेरिया, लेकिन वो शायद दूर होने वाला है। और मैं दो उदाहरण देना चाहता हूँ जिसके कारण शायद ये दूर होगा और हमको अभी सजग होने की ज़रूरत है। नंबर एक, ट्रैफिक एक्सीडेंट।
या।
भारत दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक एक्सीडेंट कर रहा है और ट्रैफिक एक्सीडेंट बैलगाड़ी जहाँ पे है वहाँ पे नहीं होती, जहाँ मोटर गाड़ी है जहाँ पे आर्थिक विकास पहुँच चुकी है।
मोटर गाड़ी।
हम लोगों ने आर्थिक विकास और गाड़ियाँ हम तो ले आए हैं, लेकिन हम लोगों ने उस पर कोई नियंत्रण नहीं किया। हम लोगों ने उससे जो अस्वस्थता होती है, हेलमेट लीजिए, बेल्ट बेल्ट लीजिए, इसको लेके हम लोग चिंतित नहीं है, ट्रैफिक रेगुलेशन नहीं होता है, रेड लाइट नहीं है और ट्रैफिक एक्सीडेंट्स हर जगह पे बढ़ रहा है और हमारे पास इसको मैनेज करने का कोई तरीका नहीं है।
जी। जी।
दूसरा मैं जो ध्यान में आकर्षित करना चाहता हूँ, जो अर्बन हमारा एपिडेमिक्स हो रहा है, जैसे कि डेंगू, चिकनगुनिया एटसेट्रा, क्योंकि इसका कोई ये मच्छर जो है ये फ़र्क नहीं करता कि मैं अमीर को काट रहा हूँ या गरीब को काट रहा हूँ, और इसको आज हम लोग मैनेज करने में लिए एकदम सक्षम नहीं है।
या।
हम लोगों ने सार्वजनिक व्यवस्थाओं को, पब्लिक हेल्थ सिस्टम्स को, पब्लिक सिविक सिस्टम्स को कंप्लीटली छोड़ दिया है। हम लोगों ने सब कुछ छोड़ दिया है कि प्राइवेट सिस्टम करेगा, ये नहीं कर सकता। हम लोगों को प्राइवेट पब्लिक सिस्टम्स, खास करके public health and education systems, इनको फिर ध्यान में लाना है अगर हमें स्वास्थ्य के बारे में सोचना है, अगर हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स और हेल्थ इंडिकेटर्स को इम्प्रूव करना है।
विराज, जैसा अभिजीत साहब ने कहा मच्छर के बारे में, देखिए ये हंसने की बात नहीं है, लेकिन मच्छर एक ऐसा आतंक है जो निशानदेही नहीं करता।
आतंकवादी तो निशानदेही करते हैं कहाँ मारना है, लेकिन मच्छर तो किसी को भी काट सकता है और किसी को भी बर्बाद कर सकता है।
इक्वलाइजर है।
लेकिन जो चर्चा वो कह रहे थे इकॉनमी क्लास की, जो मैंने आपसे पूछा था, और शायद Media इस पर बिल्कुल तवज्जो नहीं दे रहा है, कि ये यूएन से जुड़े जो बड़े हेल्थ एक्सपर्ट्स हैं उनका मानना है कि, मैं अभी पढ़ रहा था उनके कुछ लेख, कि भारत गैर संक्रामक रोगों के चलते 2030 तक 4.5 ट्रिलियन डॉलर लूज कर सकता है। This is their assessment. मैं नहीं जानता कि इस असेसमेंट में कितना आ, आ, ताकत है या कितना सही है, कितना गलत है। हम आपसे ये समझना चाहते हैं, विशुद्ध Media का एक प्रश्न, क्योंकि आप Media से जुड़ी हैं, कि हमने दुनिया के विकसित देश, हम विकासशील देशों की बात नहीं कर रहे हैं, हमने यूरोप को देखा है, अमेरिका को देखा है, वहाँ भी चुनाव के दौरान हेल्थ सेक्टर के इश्यूज बहुत डोमिनेंट होते हैं। अपने देश में ये अशिक्षा का अभाव है, ये राजनीतिक चेतना का अभाव इसको कह लीजिए, और Media में भी इसका चूंकि फोकस नहीं है, इस पर तरजीह नहीं है, हेल्थ का इशू बिल्कुल गायब है। आप सिर्फ Media को दोषी नहीं ठहरा सकती, पूरे समाज को भी। लेकिन समाज को कौन बताएगा? Media भी बताना चाहिए, लेकिन हेल्थ इशू नहीं हमारे पास चुनाव में है। कैसे इसको देखती हैं? क्या इसके लिए Media भी जिम्मेदार है या सिर्फ राजनीतिक दल जिम्मेदार हैं या समाज जिम्मेदार है? किसको कहें हम? आप क्या कहेंगे आप?
तो आपने एक अच्छा चीज़ बोला था इससे पहले कि अखबर खबर बनता जा रहा है और खबर गायब होता जा रहा है ना।
जी।
गैर संक्रामक डिजीजेस जैसे डायबिटीज़ हुआ, कैंसर हुआ, नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस, उसका डिजीज़ बर्डन भारत में इतना होगा कि जो 4.5 ट्रिलियन डॉलर्स का लॉस और ये सब होगा।
जी जी।
ये मुझे लगता है जो पहले आपने कहा कि मालिकाना हक प्राइवेट सेक्टर का, कॉर्पोरेटाइज Media का मालिकाना हक, एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू कॉर्पोरेट हॉस्पिटल से, आजकल न्यूज़ चैनल्स में देखिए कितने प्राइवेट हॉस्पिटल्स के एडवर्टाइजमेंट आते हैं, कैंसर केयर का हुआ, फला हुआ, ढिंका हुआ, है ना। हाँ, जबकि Public Health के ऊपर इवन जो कम्युनिकेशन, जो जन जागरण के एडवर्टाइजिंग स्पॉट है वो घटते जा रहे हैं और प्राइवेट हॉस्पिटल के एडवर्टाइजिंग स्पॉट्स बढ़ते जा रहे हैं, है ना। ये पहले तो हम आप, आप ही के शो में बहुत बार ये बात कर चुके हैं कि Media पर्सपेक्टिव बिल्ड करना भी उसका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आज के तारीख में इलेक्शन के मैनिफेस्टो में हेल्थ बजट के ऊपर वोट्स नहीं डाले जा रहे हैं, लेकिन मुस्लिम हिंदू मंदिर मस्जिद पे वोट डाले जा रहे हैं, तो इस पे सवाल उठाना भी Media का प्रॉब्लम का रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
या Anumeha, हम ये यही सवाल आपसे करना चाहते हैं कि आखिर हम न्यूज़ रूम में जो बातें होती हैं, एडिटोरियल की मीटिंग में जो बातें होती हैं, क्या अपने समाज, अपने देश के बड़े हिस्से, बल्कि समूची आबादी की तरफ से एक जवाबदेही का बोध क्या वाकई हमें कहीं मिसिंग है? क्या क्या वजह है कि हम दुनिया के विकसित देश जहाँ बहुत अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं हैं, वहाँ भी स्वास्थ्य मुद्दा है, लेकिन हमारे यहाँ गायब है?
जी। नहीं, इसकी ज़िम्मेदारी डेफिनेटली रिपोर्टर्स और एडिटर्स दोनों के ऊपर पड़ती है और ये शायद एक खुद सोचने की एक बात है कि हम इस इशू पे कैसे कम्युनिकेट करें। स्क्रोल एक काफ़ी छोटा ऑर्गेनाइजेशन है, हमने लेकिन आ, एक अलग सेक्शन है पल्स करके जिसमें हेल्थ रिपोर्टिंग भी होती है और एक्सपर्ट कमेंट और ये भी होते हैं और दोनों तरह के कि जहाँ तक हो सके गांव से भी रिपोर्टिंग हो, एक छोटी टीम है लेकिन जहाँ तक हो सकता है। अभी बिहार में बाढ़ आए तो मेरी कॉलीग मेनका वहाँ गई हैं, उन्होंने देखा कि महिलाओं पे स्पेशली बाढ़ के जो रिलीफ कैंप हैं वो कितना एक्सेस कर पा रही हैं, उनके स्वास्थ्य पे क्या असर पड़ रहा है। और जो अर्बन एरियाज़ हैं वहाँ पे भी चाहे Insurance के इशू हैं या आप एक प्राइवेट हॉस्पिटल में जाते हैं वहाँ किस तरह का रेगुलेशन है, इवन एक मध्यम वर्गीय परिवार का कितना आ, का उस पर क्या असर होता है, उनको कितना अपना एक्सेस लगता है हेल्थ फैसिलिटीज़ पे।
बिल्कुल बिल्कुल संक्षेप में आ, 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 ये जो Insurance का इशू आपने उठाया हेल्थ में, Media में काफ़ी इसको आ, इसको इस पर खबर बनती है कि Insurance आने से सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपको क्या लगता है बिल्कुल संक्षेप में?
जी, मुझे लगता है इस पे डिबेट की ज़रूरत है। आ, एक आ, अमेरिका जैसे एग्जाम्पल हमारे सामने हैं जो बहुत Insurance होने के बाद भी 20% लोगों को वहाँ पे स्वास्थ्य की फैसिलिटीज़ नहीं है। ओबामा ने ये बदलने की कोशिश करी है और दूसरे भी अंतर्राष्ट्रीय एग्जाम्पल हैं जैसे जर्मनी या कनाडा जो Insurance ना मॉडल पे ना जाते हुए भी कहीं बेटर कर रहे हैं।
जी, बेहतर बेहतर किया।
तो
Abhijit Das, इसी
Urmilesh जी, Urmilesh जी, बस
हम इस पे ज़्यादा डिबेट करें।
सवाल पर आपसे, अभिजीत एक second, Abhijit Das please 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 Abhijit Das आप बताएं
इस पे एक आंकड़ा, एक नहीं नहीं, बस Insurance पे बस एक आंकड़ा देना चाहती हूँ।
जी जी, Insurance से हमारे देश में नहीं हो पाएगा क्योंकि Insurance मार्केट डिपेंडेंट है और हमारे यहाँ पे जो अस्वस्थ जनता है वो मार्केट के बाहर है।
इसकी। हम्म हम्म जी जी,
तो जहाँ पे हेल्थ सिस्टम पहुँचता ही नहीं है, प्राइवेट हेल्थ सिस्टम नहीं पहुँचता है, प्राइवेट फॉर्मल हेल्थ सिस्टम नहीं पहुँचता, वहाँ पे आप Insurance से कैसे हेल्थ सर्विस देंगे?
हमारे पास समय खत्म हो चला है।
हाँ, बस नहीं नहीं, बस Insurance पे एक आंकड़ा देना चाहती हूँ कि भारत में तीन प्रतिशत Insurance रिडीम हो पाता है, सतानवे प्रतिशत Insurance धारक कभी भी अपना Insurance का एक पैसा नहीं देख पाते हैं।
जी जी, या या लेकिन ये सवाल लेकिन सवाल ये है कि ये सवाल भारतीय Media से गायब हैं।
उसी से आप समझ लीजिए।
अगर मैं कहूं कि पूरी तरह अगर गायब नहीं है, लेकिन फिर भी जो तवज्जो होनी चाहिए, जितनी प्रमुखता मिलनी चाहिए Media में, दुर्भाग्य कहें, संयोग कहें या या एक ख़तरनाक सोच कहें कि ये सवाल Media में सिरे से गायब हैं। मैं समझता हूं कि ये केवल हमारे लिए नहीं, हमारे सियासतदानों के लिए, जनता के लिए, जनता के चुनिंदे जो प्रतिनिधि हैं उन सबके लिए ये एक बड़ा विषय है कि अगर हमारा देश ग्रोथ स्टोरी उसकी बड़ी खुशनुमा सी आपको आज दिख रही है, लेकिन भविष्य हमारा रुलाने वाला हो सकता है अगर सचमुच हमने सेहत के सवालों को Media में, समाज में, सियासत में तवज्जो नहीं दी, महत्व नहीं दिया। इन शब्दों के साथ आज के Media Mandthan की इस चर्चा का समापन करते हैं। नमस्कार, देखते रहिए Rajya Sabha टेलीविज़न।